देखो आज का जो टॉपिक हम लोग स्टार्ट करेंगे वो स्टार्ट करेंगे बेसिकली आरसी सर्किट, ठीक है। तो आरसी सर्किट्स के बारे में हम लोग डिस्कस कर लें कि आरसी सर्किट है क्या। ओके, पहले इसके मीनिंग समझे कि what is the meaning of the RC circuits, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग आरसी सर्किट। ओके, देखो यहाँ ध्यान देना बिकॉज आरसी सर्किट से बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आते हैं जेई में, ठीक है ना। और खासकर ये जो टॉपिक है ये बेसिकली ज्यादातर यूज होता है जेई ADVANCE के लिए, ठीक है। जेई ADVANCE में इससे अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं। ओके, तो देखो इसमें बेसिकली जो हम बात करेंगे आरसी सर्किट्स के बारे में, आरसी सर्किट्स में क्या होता है, ये जो सी है ये क्या है, कैपेसिटर, ठीक है ना। मतलब रेसिस्टेंस और कैपेसिटर दोनों को मिला के एक सर्किट बन रही है, दैट इज कॉल्ड आरसी सर्किट, ठीक है। अब इस आरसी सर्किट में जैसे आपको पता है कि कैपेसिटर का काम क्या होता है, कैपेसिटर का काम होता है चार्ज को स्टोर करना, वो चार्ज को स्टोर करता है, ठीक है। बट रेसिस्टेंस का क्या काम होता है, और चार्ज को स्टोर करने का मतलब कैपेसिटर क्या होता है कि चार्ज को स्टोर करके एनर्जी एक्चुअल में स्टोर करता है, बट रेसिस्टेंस क्या होता है, वो डिसिपेट करता है एनर्जी को, ठीक है। तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जो सर्किट बनेगा उसी को हम लोग बेसिकली क्या बोलते हैं, आरसी सर्किट, ठीक है। अब यहाँ मेरी बात को समझो कि यहाँ पर एक्चुअल में करेंगे क्या आरसी सर्किट में। आरसी सर्किट में हम ये जो सी पार्ट है that is the capacitor, capacitor को कैसे हम चार्ज करते हैं, कैपेसिटर कैसे डिस्चार्ज होता है थ्रू अ रेसिस्टेंस, ठीक है। इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे, क्या एक्सप्रेशन होता है, ठीक है। क्योंकि कैपेसिटर एक्चुअल में क्या होगा, अगर जब वो चार्जिंग कंडीशन में जाएगा तो हम कैपेसिटर के लिए क्या कहेंगे, विद इन अ टाइम, मतलब कुछ टाइम लगेगा जब वो चार्ज होना शुरू होगा या डिस्चार्ज होगा तो कुछ टाइम लगेगा जब वो धीरे धीरे डिस्चार्ज होगा। जैसे हम कह सकते हैं कि जब चार्जिंग कंडीशन है, जब वो चार्ज हो रहा है तो इनिशियली कैपेसिटर क्या है, फुल्ली अनचार्ज है, मतलब कोई चार्ज नहीं है उसके पास, तो वो धीरे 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 चार्ज होगा। तो जब वो फुल्ली अनचार्ज है तो दैट मीन्स वहाँ टी टाइम जो होगा वो जीरो टाइम पे सपोज करो कि वो फुल्ली अनचार्ज है। उसके बाद क्या होगा, कुछ टाइम्स होगा जब वो क्या हो जाएगा कि फाइनली कंप्लीटली चार्ज हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे ये किस कंडीशन को बोलेंगे हम, चार्जिंग कंडीशन को। बट हम जब डिस्चार्जिंग के बारे में बात करेंगे तो डिस्चार्जिंग के बारे में हम क्या कंसिडर करेंगे कि जब वो फुल्ली चार्ज्ड है उसके बाद वो क्या होगा, धीरे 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 क्या होगा, डिस्चार्ज होना शुरू होगा। तो जैसे जैसे धीरे धीरे चार्ज जो होगा वो यूज होने लगेगा, या फिर हम कहेंगे डिस्चार्ज होने लगेगा, एनर्जी उसकी कम होने लगेगी। तो वो क्या होगा कि चार्ज का कम होना, ठीक है, मतलब डिस्चार्ज होना is a function of time, या चार्ज हो रहा है अगर कैपेसिटर तो वो भी टाइम के साथ हो रहा है तो is a function of time. तो हमें यही देखना है कि चार्जिंग और डिस्चार्जिंग में जो चार्ज हो रहा है, ठीक है, तो वो फंक्शन ऑफ टाइम कैसे हम कंसिडर करते हैं, उसकी वैल्यूज क्या होती है, उसके एक्सप्रेशन क्या होते हैं, ठीक है। तो चलो अब हम यहाँ पे मेन टॉपिक लिखते हैं कि है क्या ये आरसी सर्किट, ठीक है। तो जैसे मैंने बात की चार्जिंग और डिस्चार्जिंग की, ठीक है, तो यहाँ पे मेरी बात को समझना, ठीक है ना, कि टॉपिक हम कंसिडर कर लेते हैं। हम लोग क्या लिखेंगे, charging, charging and charging and discharging, charging and discharging, discharging of a capacitor, of a capacitor through a resistance, through a resistance, ठीक है, क्लियर है कि मतलब हम यहाँ क्या देखना है हमको आरसी सर्किट में कि ये जो कैपेसिटर है वो कैसे चार्ज होगा, कैसे डिस्चार्ज होगा, किसके कारण, थ्रू अ रेसिस्टेंस, ठीक है, थ्रू अ रेसिस्टेंस मतलब सर्किट में रेसिस्टेंस बना हुआ है तो भी। क्लियर है। अब मेरी बात को थोड़ा अच्छे से समझना। सपोज करो मैं एक छोटा सा सर्किट बनाता हूँ, ठीक है, और इस पे थोड़ा सा समझने की कोशिश करना कि, अ, यहाँ पे सपोज कर एक सर्किट है मेरे पास, ठीक है, यहाँ मैंने क्या किया, एक बैटरी लगा के रखी है, क्लियर है, बैटरी का ईएमएफ हम लोग ई मान लेते हैं, क्लियर है, और यहाँ पे मैंने क्या किया है, एक स्विच बनाया है, ठीक है, इस जगह एक स्विच है मेरे पास, ओके, यहाँ भी मैंने क्या किया है, एक स्विच कंसिडर किया है इस तरह से, क्लियर है, यहाँ भी मैंने एक स्विच कंसिडर किया, ओके, ठीक है, इस स्विच को मैं S1 बोल रहा हूँ और इस स्विच को मैं S2 consider करता हूँ, क्लियर है। अब यहाँ मेरी बात को समझो, इस जगह क्या किया मैंने, एक रेसिस्टेंस इस तरह से लगाया है, ठीक है, क्लियर है, और यहाँ मैंने एक कैपेसिटर कंसिडर किया, ठीक है। अब ये सर्किट में तुम देख रहे हो, यहाँ पे तुमको कैपेसिटर भी दिख रहा है और यहाँ पे तुमको रेसिस्टेंस भी दिख रहा है। ये कैपेसिटर हो गया, ये रेसिस्टेंस हो गया, क्लियर है। ये हमने सिचुएशन बनाया। अब बेटा ध्यान से यहाँ पे समझ, ठीक है, कि जैसे ये रेसिस्टेंस है और ये जो है हमारा क्या है, कैपेसिटर है, तो हम जो बात कर रहे हैं आरसी सर्किट की, तो ये आरसी सर्किट आपको दिख रहा है कि ये जो सर्किट हमने कंप्लीट बनाया है, इस सर्किट में रेसिस्टेंस भी है हमारे पास और कैपेसिटर है हमारे पास, ठीक है। अब मेरी बात को समझो कि इस कंडीशंस में किस तरह हम चार्जिंग और डिस्चार्जिंग की बात करेंगे, ठीक है। जैसे सपोज करो, मेरी बात को और थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान से समझना, मैं सपोज करो यहाँ पर ये पॉजिटिव, ठीक है ना। इस जगह मतलब ये पॉजिटिव निगेटिव, जैसे मैं बात करूं अगर तो ये पॉजिटिव और ये निगेटिव कंसिडर करूंगा मैं। चलो इसमें मैं क्या करता हूं ना कि चार्जिंग डिस्चार्जिंग में एक और कंडीशन लेके चलता हूं कि यहाँ पर मेरी बात को ध्यान से समझना, एकदम स्लोली स्लोली मैं इसलिए बता रहा हूं कि आपको कहीं प्रॉब्लम नहीं आए कि चार्जिंग डिस्चार्जिंग है क्या चीज, ठीक है। तो यहाँ पे सपोज करो इसको मैं पॉजिटिव ले लेता हूँ, ये निगेटिव ले लेता हूँ, और यहाँ पे मैं ऐसा कर रहा हूँ कि एक मैंने क्या किया, इस तरह से एक वोल्टामीटर कंसीडर करके रखा है, ठीक है। जैसे ऐसे समझो, ये ऐसा है, क्लियर है। और यहाँ पे ये वोल्टामीटर का निडल मान लो, और यहाँ हम कंसिडर कर रहे हैं ये जीरो वोल्ट है, ये फाइव वोल्ट है और ये टेन वोल्ट है। ऐसा हमने वोल्टामीटर कंसिडर कर रखा है, ठीक है ना। मतलब इसको आइडेंटिफाई कर लो। चलो ये एक्चुअल में क्या है, ये क्या है, वोल्ट मीटर, ठीक है। अब ध्यान से समझना इस सर्किट्स में कि देखो एकदम लॉजिकली समझो कि ये तुमको क्या बताया मैंने, ये कैपेसिटर है, ये क्या है हमारे पास रेसिस्टेंस, ये S1 S2 consider किया है, ठीक है। अब हम एक सिचुएशंस बनाते हैं यहाँ पे, देखो कि अगर मैं यहाँ ऐसा कुछ लिखूं, ठीक है, कि when, when the switch, when the switch S1 is closed, when the switch S1 is closed and S2 is open, when the switch S1 is closed and S2 is open, the resistance, the resistance, the resistance and kappa and capacitor and capacitor in series and capacitor in series connection, series connection, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे इसको, and this state, and this state is called charging. ये स्टेट क्या कहलाएगा हमारे लिए, चार्जिंग, ठीक है। अब इस पॉइंट को समझो कि ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं। देखो हमने क्या लिखा यहाँ पे, यहाँ समझना मेरी बात को ध्यान से, ठीक है, कि यहाँ मैंने क्या लिखा कि जब हम क्या कर रहे हैं कि स्विच S1 को क्या कर रहे हैं, क्लोज कर रहे हैं, मतलब ये इसको टारगेट करो। देखो स्विच S1 को हम क्या कर रहे हैं, क्लोज कर रहे हैं। देखो ध्यान से, जैसे ही हमने क्या किया यहाँ पे, कंडीशन समझना मेरी बात को एकदम अच्छे से, ठीक है, कि जैसे ही हमने क्या किया स्विच S1 जो है इसको यहाँ पे क्लोज कर दिया, ठीक है, इसको हमने क्या किया, क्लोज कर दिया। और हमें क्या दिख रहा है यहाँ देखो, और हमें क्या दिख रहा है, हमने बाद में क्या किया, S2 वाला जो है इसको हमने क्या रखा है, इसको हम ओपन ही रख रहे हैं, ठीक है ना। S2 वाले को हम क्या कर रहे हैं, इसको ओपन रख रहे हैं, मतलब ये वाला सिस्टम को क्लोज नहीं किया। तो ये जो रेसिस्टेंस है, देखो ध्यान से समझो, ये जो रेसिस्टेंस है और ये जो कैपेसिटर है वो कैसा कनेक्शन हो जाता है, ये तुमको दिखेगा कैसा, सीरीज कनेक्शन में। देखो अब यहाँ समझो कि जैसे सपोज करो यहाँ से इस तरह से हम क्या कह रहे हैं कि करंट फ्लो कर रहा है, I करंट गया, यहाँ से I करंट जाएगा, ठीक है, इस जगह पे तुमको क्या दिखेगा, I करंट का फ्लो होना शुरू होगा। मगर ये स्विच क्या है, ओपन है, तो इधर तो करंट जाएगा नहीं, तो ये करंट इधर पास आउट हुआ, ठीक है। तो देखो यहाँ भी करंट वही होगा और यहाँ भी सेम करंट पास आउट होगा, ठीक है। तो ये तुमको कैसा दिखेगा, सीरीज कनेक्शन में दिखेगा, ठीक है। अब देखो इनिशियली मैंने क्या बात की है कि इनिशियली ये जो कैपेसिटर है ये अनचार्ज्ड है, ठीक है। तो जैसे जैसे टाइम के साथ साथ ये क्या होगा, करंट फ्लो करना शुरू होगा। तो करंट फ्लो का मतलब क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट, आ रही है ना बात समझे, जिस डायरेक्शन में करंट चलता है उसके अपोजिट डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन मूव करता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट है, तो यहाँ पे दैट इज हम क्या बोलेंगे कि चार्ज का मूवमेंट हो रहा है, और ये धीरे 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 क्या होना शुरू हो जाएगा, ये कैपेसिटर चार्जिंग कंडीशन में चला जाएगा, ये कैपेसिटर चार्ज होने लगेगा। इसीलिए हम क्या कहते हैं, ये स्टेट क्या कहलाएगा, चार्जिंग कंडीशन, ठीक है। ये स्टेट को हम क्या बोलेंगे, चार्जिंग कंडीशन, ठीक है। अब इसमें देखो, तो अगर हम ऐसा बोल रहे हैं तो इसमें एक पॉइंट और समझने की कोशिश करना, ठीक है, कि the capacitor is fully charge, मतलब जब कैपेसिटर फुल्ली चार्ज हो जाएगा, the capacitor is fully charged, the capacitor is fully charged, the capacitor is fully charged, तो हम क्या बोल सकते हैं यहाँ पे, मेरी बात को समझना, potential, potential difference, potential difference is constant. तो हम क्या बोलेंगे, पोटेंशियल डिफरेंस क्या हो जाएगा मेरे पास, कांस्टेंट, ठीक है। पोटेंशियल डिफरेंस कांस्टेंट हो जाएगा, क्या बोलेंगे हम, अक्रॉस वोल्टामीटर, अक्रॉस वोल्टामीटर, ठीक है ना। अब यहाँ समझो, अभी जब ये t is equal to zero time पे हम बोल रहे थे तो यहाँ पर था ये, अब ये जैसे जैसे ये जो कैपेसिटर है ये फुल्ली चार्ज होना शुरू होगा, तो सपोज करो तो यहाँ पे जैसे हम ये यहाँ पे कंसिडर किए कि अब ये क्या हो, जैसे ही फुल्ली चार्ज हो जाएगा तो हो सकता है इसका पोटेंशियल है कितना मेजर करा 5 वोल्ट, और ये क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा, क्योंकि अब ये तो पूरा चार्ज हो गया, अब इसके पास तो स्पेस है ही नहीं चार्ज रखने का, तो वो ऑब्वियसली इस सर्किट का क्या बोलेंगे हम, इस सर्किट का कंडीशन हम क्या बनाएँगे कि ये अब कंप्लीटली फुल्ली चार्ज हो चुका है, मतलब इसके अंदर का जो पोटेंशियल है वो कांस्टेंट हो गया। कहीं दिक्कत नहीं इतनी बातें समझने में। अब देखो यहाँ से हम सेकंड सिचुएशंस देखो, चार्जिंग आपको समझ में आया कि चार्जिंग का मीनिंग क्या होता है, ठीक है। अब बात करेंगे हम लोग क्या, डिस्चार्जिंग के बारे में, डिस्चार्जिंग क्या है, क्लियर है। अब हम लोग क्या बात करेंगे डिस्चार्जिंग का, कि डिस्चार्जिंग क्या होता है, ठीक है, क्लियर है। अब यहाँ समझो मेरी बात। अब हम अगर ऐसा बोल रहे हैं, देखो अब यहाँ पे अगर हम इस तरह से बातें करें सेकंड केस में, ठीक है ना, अब हम यहाँ पे जैसे वो उसको फर्स्ट केस कंसिडर कर लेते हैं, इसको मैं सेकंड केस बोल रहा हूँ, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखो अगर हम सेकंड केस में बात कर रहे हैं, क्लियर है कि अगर हम बात करें सेकंड केस में, ठीक है, कि सेकंड केस में हम ऐसे बात करें, ठीक है ना, सेकंड केस में कि अब यहाँ पर ऐसा हो रहा है कि वापस से हम उसी सर्किट को बनाते हैं। देखो ध्यान से देखना कि यहाँ पे मैंने क्या किया, सेम एज इट वही बैटरी कंसिडर की है, ठीक है, इससे हम आगे बढ़ रहे हैं, देखो यही सिचुएशन बना रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पर ये हो गया मेरा स्विच, ठीक है, इस जगह मैंने हमने दूसरा स्विच बनाया था, ये हो गया मेरे पास एक और स्विच, ठीक है। अब यहाँ देखो इस जगह मैंने क्या कंसिडर कर रखा है, रेसिस्टेंस, ये हो गया रेसिस्टेंस, और यहाँ हमने किसकी बात की थी, कैपेसिटर की। देखो इसी तरह से ये था हमारे पास सिचुएशन, ठीक है, ये था हमारे पास सिचुएशन, दैट इज S1 और दिस बिकम S2, और इसका क्या लिया था हमने, ईएमएफ ई लेके चल रहे थे। अब यहाँ समझो कि यहाँ पर अब सेकंड केस है, सेकंड केस का मतलब इस कैपेसिटर के बारे में बात कर रहे हैं। तो पहला हमने क्या कंसिडर किया था कि ये जो कैपेसिटर था मेरा, ये क्या हो गया था, फुल्ली चार्ज हो चुका था। मतलब ये कैपेसिटर के बारे में अगर मैं बात करूं, ये यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं इसको कि ये फुल्ली चार्ज्ड है, ये फुल्ली चार्ज्ड है, ठीक है, ये क्या है अभी यहाँ पे फुल्ली चार्ज्ड है, ठीक है। अब जब ये फुल्ली चार्ज है तो यहाँ अगर हम सिचुएशन बनाते हैं तो हम यहाँ देखो, अगर मैं ऐसे बोलूं कि when, when the switch, when the switch S1 is open, ठीक है, इस पर हमने क्या किया है, S1 को ओपन किया है एंड S2 is closed, ठीक है, एंड S2 is closed, ठीक है। तो हम यहाँ ये लिख लेते हैं ऐसे कि this situation, this situation, this situation is happen, this situation is happen after the capacitor, after the capacitor is fully charged, ठीक है, क्या है ये, फुल्ली चार्ज्ड है। मतलब अगर हम ऐसी बात करें कि जब हम सिचुएशन S1 को ओपन कर रहे हैं और S2 को क्लोज कर रहे हैं, मगर ये ऐसा कब कर रहे हैं, जब हम देख रहे हैं क्या कैपेसिटर क्या हम ले रहे हैं कि वो फुल्ली चार्ज्ड है, ठीक है। तो हम बात करेंगे यहाँ पे, देखो इसको फर्स्ट पॉइंट कंसीडर कर लो। अब यहाँ पे देखो, तब हम यहाँ पे कंसीडर क्या करेंगे, पोटेंशियल डिफरेंस, जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा, पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है ना, पोटेंशियल, जस्ट अ सेकेंड, देखो यहाँ पे या इस जगह हम बात करें तो देखो potential difference across, across the voltameter, across the voltameter becomes, becomes zero, becomes क्या लिखेंगे, जीरो, ठीक है। And, and charge, and charge also zero, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, this state, this state is discharging, discharging state. ये क्या हो जाएगा, डिस्चार्जिंग स्टेट। देखो अब इस पॉइंट्स को समझना, मैंने क्या किया अब यहाँ पे, अब हम ऐसा सिचुएशन बना के चल रहे हैं कि मैं ये सोच के चल रहा हूँ कि मैंने क्या किया यहाँ पे कि S1 को ओपन ही रहने दिया और S2 को क्या किया यहाँ पे क्लोज कर दिया। S2 क्या हो गया, क्लोज हो गया। अब लॉजिक समझो कि जब S2 क्लोज हो गया है और यहाँ पर ये जो कैपेसिटर है ये क्या है तुम्हारा, फुल्ली चार्ज है। जब ये फुल्ली चार्ज कैपेसिटर है और ये है तो अब मतलब अब ये सर्किट इस तरह से बना हुआ है तुम्हारा, जो सर्किट है वो कैसा है, वो ये सर्किट है। अब इस सर्किट में तुम बात करो तो कैपेसिटर फुल्ली चार्ज है, अब इसको इसमें जाना है तो कैपेसिटर कैसा करेगा, ये जो कैपेसिटर है ये बिहेव लाइक अ बैटरी की तरह ट्रीट करने लगेगा। मतलब ये हम क्या बोलेंगे, ये बिहेव लाइक अ बैटरी हो जाएगा ये, ठीक है ना, बिहेव लाइक अ बैटरी करेगा। तो अब यहाँ पर क्या होगा, धीरे धीरे ये क्या होगा, यहाँ से करंट फ्लो होने लगेगा और ये इस तरह से मूवमेंट दिखना शुरू हो जाएगा। और धीरे धीरे क्या होगा कि जितना अगर मान लो इसके पास जब ये कंप्लीटली चार्ज हुआ था, इसके पास अगर क्यू चार्ज था तो टाइम के साथ धीरे धीरे क्या होगा, धीरे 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 इसका क्या होगा, चार्ज होगा कम होने लगेगा और एक टाइम आएगा जब इसका चार्ज जीरो हो जाएगा। अगर जब इसका चार्ज इस तरह से जीरो हो जाएगा तो इस तरह हम क्या कर रहे हैं कि कैपेसिटर क्या हो रहा है मेरा, डिस्चार्ज होने की कोशिश कर रहा है। तो इसी स्टेट को हम लोग क्या कहते हैं, डिस्चार्जिंग स्टेट, ठीक है। अब यहाँ पे समझना मेरी बात को ध्यान से अच्छे से, ठीक है, कि अगर मैंने यहाँ पे बोला तो देखो इस जगह मैं क्या बोल रहा था कि फर्स्ट हमने कंसिडर किया था जब स्विच S1 को क्लोज करो और S2 को ओपन रखो, ठीक है, मगर यहाँ पर कैपेसिटर था मेरा कैसा था, एकदम कंप्लीटली अनचार्ज कैपेसिटर था। तो ये बैटरी क्या कर रहा था, बैटरी इस कैपेसिटर के साथ, मतलब बैटरी से जो पोटेंशियल आ रही थी वो क्या हो रही थी, इसको क्या कर रहा था, चार्ज कर रहा था। और इसके अंदर क्या हो रहा था, कुछ चार्ज आ रहा था। एक टाइम आया जब ये फुल्ली चार्ज हो गया, कुछ क्यू चार्ज इसके पास आ गया, है ना, तो इस तरह से आ गया। तो उस वक्त जो हम कंसिडर कर रहे थे इस तरह से मूवमेंट देख रहे थे हम लोग, ऐसे चल रहा था क्योंकि ये वाला तो था ही नहीं, S2 तो हमने ओपन कर दिया तो इस ब्रांच में तो करंट जाएगा ही नहीं ना, तो इस जगह जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या बोल रहे थे कि जो कैपेसिटर जो मेरा फुल्ली अनचार्ज था वो ये धीरे धीरे क्या होना शुरू हो रहा है, ये चार्ज होना शुरू हो रहा है, तो धीरे धीरे ये चार्ज हुआ। तो देखो जब t is equal to zero time पे हम क्या बोलेंगे, ये क्या था, फुल्ली अनचार्ज था। T is equal to T time पे हो सकता है ये फुल्ली क्या हो गया, चार्ज हो गया, तो ये चार्जिंग का कंडीशन था। इज दैट क्लियर ना? तो उसी तरह मेरी बात को समझो, ठीक है, अगर हम उसी तरह कंसिडर करेंगे यहाँ पे, तो यहाँ हमने क्या कंसिडर किया है केस 2 में, केस 2 में देखो यहाँ पे हमने जो कंसिडरेशन देखा है, ठीक है, मेरी बात को समझो, यहाँ पर हमने क्या किया केस 2 में जब ये पूरा चार्ज हो चुका था, क्या लिया है हमने, देखो यहाँ ध्यान से, यहाँ हम क्या बात बोल रहे हैं कि फुल्ली चार्ज है, यहाँ पे ये क्या है फुल्ली चार्ज है, तो हमने क्या किया S1 को ओपन ही रखा और S2 को क्लोज कर दिया। जैसे ही S2 को क्लोज किया तो ये कैपेसिटर कैसा बिहेव करने लगा, लाइक अ बैटरी की तरह। अब ये क्या होगा, धीरे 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 डिस्चार्ज होगा, मगर ये कब तक डिस्चार्ज होगा, कब तक ये यूटिलाइज हो सकता है, जब तक इसका चार्ज खत्म ना हो जाए। जो इस कैपेसिटर ने अपने अंदर जो एनर्जी स्टोर करके रखा है वो धीरे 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 क्या हो जाए, डिस्चार्ज हो जाए। तो वही हमने लिखा है कि potential difference across the voltameter becomes क्या हो जाए, जीरो, क्योंकि जैसे ही ये पोटेंशियल जो होगा पोटेंशियल डिफरेंस इसका जीरो हो जाएगा तभी तो चार्ज भी जीरो हो जाएगा, और इसी स्टेट को हम लोग क्या कहेंगे, डिस्चार्जिंग स्टेट, ठीक है। तो यहाँ से तो क्लियर हो गया कि चार्ज होना या डिस्चार्ज होना ये टाइम पे डिपेंडेंट होता है, ठीक है। तो हम ये देखेंगे कि जब वो चार्ज होता है तो उसके पास as a function of time कितना चार्ज होता है और कितना डिस्चार्ज होता है तो उसके पास कितना टाइम होता है, ठीक है ना, as a function of time क्या है वो। अब मेरी बात को ध्यान से समझना है यहाँ पे, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, अब हम थोड़ा सा उस फंक्शंस के बारे में बात करते हैं, ठीक है, कि चार्जिंग और डिस्चार्जिंग के केस में किस तरह से चार्ज की वैल्यूज निकालते हैं as a function of T, ठीक है। अब मेरी बात को थोड़ा और ध्यान से समझो। देखो अब हम बात क्या कर रहे हैं, अब हम यहाँ पे ऐसे कंसिडर कर रहे हैं, पहला हम देख रहे हैं क्या, चार्जिंग, ठीक है। तो पहले हम कंसिडर कर लें चार्जिंग, क्लियर है कि चार्जिंग क्या है। देखो मैं एकदम धीमे धीमे छोटे छोटे पॉइंट्स इसलिए बता रहा हूं कि आप एकदम अच्छे से एक एक सेक्शन को समझो, ठीक है, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और सर्किट के क्वेश्चंस बहुत आसान होते हैं और जेई में आते हैं तो बहुत इजी तरीके से सॉल्व भी हो जाते हैं अगर हम छोटे छोटे पॉइंट्स पे यहाँ ध्यान देते हैं तो, ठीक है। अब यहाँ मेरी बात को सुनो, जैसे सपोज करो मेरे पास जो मैंने सर्किट बनाया था, मैं वापस उस सर्किट्स को एक बार रीड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे ये जो हमने लिया था ये क्या था, मेरे पास बैटरी था, ये बैटरी था। थोड़ी बड़ी सर्किट बनाऊंगा, ठीक है, कि आपको समझने में एकदम आसानी रहे, ठीक है। हम चार्जिंग की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, तो चार्जिंग की बात कर रहे हैं तो ध्यान रखना कि मैंने क्या बोला था कि उसमें ये जो स्विच है S1, इसको हम लोग क्या रखेंगे, क्लोज रखेंगे, ठीक है ना, इसको क्या रखेंगे, क्लोज रखेंगे, ठीक है। और यहाँ जो स्विच हमने बनाया था S2, ये कैसा था, ये ओपन था, स्टिल ओपन था ये, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या रखेंगे, ओपन ही रखेंगे, क्लियर है, ठीक है। अब यहाँ देखो इस जगह मैंने क्या किया है, एक रेसिस्टेंस भी इस तरह से बना के रखा था, जो आरसी सर्किट्स में जो हमने पहले सर्किट बनाया था एज इट इज बेटा सेम बना रहे, कोई डिफरेंसेस नहीं है इसमें। और इसी में मैं तुमको बताने की कोशिश करूंगा कि चार्ज जब हम कर रहे हैं तो Q as a function of time क्या होता है, ठीक है। तो देखो ये मेरे पास क्या था, आर, और ये क्या है, सी, ठीक है। और इसको हम क्या लिए थे, ई, और ये क्या है हमारे पास, S2 स्विच, ठीक है, क्लियर है।
अब यहाँ पे समझो, अब इस जगह समझना, ठीक है, कि इस जगह अब हम बात क्या कर रहे हैं। देखो यहाँ पे जो हमने कंडीशन लिया था, देखो इनिशियली क्या होना शुरू हो जाएगा, जैसे जैसे t is equal to zero time में यहाँ से करंट का फ्लो होने लगेगा, ठीक है, ये यहाँ से करंट जाएगा, क्लियर है, वो करंट यहाँ पहुंचेगा, ठीक है, वो करंट यहाँ पहुंचेगा, फिर वो करंट यहाँ पर पहुंचेगा, ठीक है, और धीरे धीरे ये क्या होगा, कैपेसिटर चार्ज होना शुरू हो जाएगा। सपोज करो इस पे कुछ टाइम में जो चार्ज है वो Q आ गया, ठीक है, तो ये मेरे पास क्या होगा, पॉजिटिव प्लेट, और ये क्या हो जाएगा, निगेटिव प्लेट। क्लियर है इतनी बात, ठीक है। अब यहाँ पे समझना मेरी बात को, इतनी दूर में कहीं दिक्कत नहीं है आपको, ठीक है ना, कि इस तरह से हम कंसिडर करेंगे। तो देखो जब ये इनिशियली बात करेंगे, जब ये initially t is equal to zero time पे ये कैपेसिटर क्या है, अनचार्ज है, मतलब t is equal to zero time पे हम क्या बोलेंगे, ये अनचार्ज है, ठीक है। तो देखो मैं ऐसे लिखता हूं यहाँ पे, ध्यान से समझना, मैं ये यहाँ पे लिखता हूं इनिशियल कंडीशन, ठीक है, इनिशियल कंडीशन। देखो इनिशियल कंडीशन क्या है हमारे पास, ठीक है, कि इनिशियल कंडीशन में मैं ऐसे बात करूं, at t is equal to zero, Q is equal to zero, because, because capacitor, capacitor is uncharged, uncharged, ठीक है ना, कि t is equal to zero पे Q की वैल्यू क्या होगी, जीरो। क्यों है ऐसा, क्योंकि ये कैपेसिटर उस समय क्या है, अनचार्ज्ड है, at t is equal to zero, ठीक है ना। अब हम यहाँ पे मैं एक बात और बोलूं कि at any time, at any time, किसी भी टाइम पर हम करंट क्या बोल सकते हैं, करंट को हम लिख सकते हैं ना dq by dt, rate change होगा ना, क्योंकि करंट जो है वहां पे तो ये चार्जिंग हुआ with respect to the time, तो यहाँ जो करंट हो रहा है तो हम क्या लिख सकते हैं इसको, I is equal to dq by dt, ठीक है। अब मेरी बात समझो, ये इस तरह से जा रहा है तो बेसिकली जो सर्किट है मेरे पास, देखना ध्यान से सुनना, मैं सर्किट्स को बताने की कोशिश कर रहा हूँ, देखो इस तरह से मूव कर रहे हैं, हम कहाँ जा रहे हैं, इस तरह से, ठीक है ना, क्लॉकवाइज। तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, क्योंकि यहाँ तो है तो इस ब्रांच में तो करंट जाएगा नहीं, तो ये वाला बड़ा वाला तुम सर्किट कंसीडर करो, ठीक है ना, तो इसमें इस तरह से जाएगा। तो यहाँ हम क्या कर लेते हैं, इस फंक्शन को निकालने के लिए अप्लाई कर लेते हैं किरचॉफ्स रूल, ठीक है, अप्लाइंग, अप्लाइंग किरचॉफ्स, ठीक है, अप्लाइंग किरचॉफ्स लॉ, At any time, at any time we get, at any time we get, ठीक है। तो देखो यहाँ से ये क्या है तुम्हारा, ये निगेटिव टर्म है बैटरी का, ये पॉजिटिव टर्म है। अगर हम इधर से बाहर रहे हैं तो निगेटिव से कहाँ जा रहे हैं, पॉजिटिव की तरफ, मतलब ई क्या हो जाएगा मेरे पास, पॉजिटिव। अब यहाँ से देखो इसी तरह से हम क्या हो रहा है, चलना शुरू कर रहे हैं। ये आई है यहाँ पे, तो तुमको पता है कि जिस डायरेक्शन में करंट चलता है उसी डायरेक्शन में पोटेंशियल क्या होता है, ड्रॉप होता है रेसिस्टेंस में। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, माइनस आई इंटू आर, ठीक है। अब यहाँ देखो जब हम इस तरफ से चल रहे हैं तो ये पॉजिटिव प्लेट है, निगेटिव प्लेट, तो यहाँ भी हम पोटेंशियल क्या लिखेंगे, माइनस क्यू अपॉन सी। किसी टाइम में मान लो इसके पास चार्ज क्यू आया होगा और उसके बाद हम घूम के वापस यहाँ आएँगे तो इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये जीरो, ठीक है ना। क्या लिखेंगे हम लोग, is equal to zero. Is it clear? कहीं दिक्कत नहीं आपको समझने में, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है यहाँ पे। अब देखो इसको मैं क्या कर देता हूँ, ठीक है, इसको मैं ले लेता हूँ इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। अब यहाँ समझो, यहाँ देखो, बट I को हमको क्या लिखना है यहाँ पे, D Q by D T, क्योंकि रेट चेंज है वहीं पे, ठीक है। टाइम के साथ साथ क्या हो रहा है, कैपेसिटर चार्ज होना शुरू हो रहा है, क्लियर है। अब यहाँ पे समझो कि इस जगह अब हम कंसीडर क्या कर सकते हैं, देखो एक्सप्रेशन को आगे बढ़ाते हैं और इस जगह हम क्या कंसीडर कर सकते हैं, देखो E माइनस आई आर है, माइनस क्यू अपॉन सी है, ठीक है। तो इसको मैं अगर इस तरह से लिखूं, देखो E minus Q upon C is equal to R D Q by D T, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है, ऐसा हम लोग लिख सकते हैं। ओके, अब यहाँ पे देखो इस जगह, अब इस पे क्या करते हैं, मैं एलसीएम ले लेता हूँ, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे लिख लूँ E C minus Q divide upon C, क्योंकि यहाँ पे अब पर्टिकुलर मैथमेटिक्स ही है और कुछ नहीं है, ठीक है ना, D Q by D T, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे लिख लेता हूँ वन अपॉन आर सी, ठीक है, सी को यहाँ लिया वन अपॉन आर सी, ठीक है, क्लियर, इनटू डी टी, ठीक है। डी टी को इस तरफ क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर रहे हैं हम, और जो चार्ज वाला टर्म्स है उसको एक जगह कर लेते हैं, मतलब इसको क्या लिखते हैं, D Q upon E C minus Q, clear है। अब यहाँ देखो कि हमने क्या इनिशियली स्टेट किया था, one upon R C, R C ये तो कांस्टेंट है, रेसिस्टेंस कांस्टेंट और सी भी है, ठीक है। अब यहाँ देखो मैंने क्या बोला था, जीरो टाइम पर, ठीक है, जीरो टाइम पे ध्यान से समझना, इस पे चार्ज कितना है, जीरो, और टी टाइम पे, किसी टी टाइम पे इस पे सपोज करो चार्ज कितना आ गया, चलो मैं स्मॉल क्यू ही ले लेता हूँ, क्यू चार्ज आ गया, ठीक है ना, कि जीरो टाइम पे इस पे कितना चार्ज था, जीरो, है ना, और टी टाइम पे इस पे पास कितना चार्ज हो गया, क्यू चार्ज हो गया, क्लियर है।
अब देखो इस फंक्शन को अपने क्या करते हैं, इंटीग्रेट कर लेते हैं। तो देखो ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन आर सी, और डी टी का इंटीग्रेशन क्या लिखेंगे, टी, और टी से जीरो से टी तक upper limit minus lower limit, चलो मैं लिख देता हूं, तो क्या हो जाएगा टी माइनस जीरो, ठीक है, इज इक्वल टू यहां पर क्या लिखेंगे, देखो इसका इंटीग्रेशन लिखेंगे तो क्या हो जाएगा इसका L N E C minus Q, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखो इसका जो कोएफिशिएंट है वो क्या है, Q, और Q जो है ये क्या है माइनस वन है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस वन, और इसको कहां से कहां तक करना है हमको, जीरो से Q तक इंटीग्रेट करना है, ठीक है, क्लियर है। अब इस ये वाला जो माइनस वाला सेक्शन है इसको मैं यहां ले लेता हूं, मतलब minus T upon R C इधर कंसिडर कर लेते हैं, और इसको क्या लिख लेता हूं मैं, L N E C minus Q minus L N E C, limit लगाया तो ठीक है ना, कि यहाँ पे देखो यहाँ पे लेंगे क्यू हो जाएगा और फिर क्या करेंगे माइनस, और इसके साथ कंसिडर कर लेंगे, या माइनस मैंने इधर कॉमन निकाल के इस तरफ कर दिया है, क्लियर है, ठीक है, इसमें कहीं दिक्कत नहीं। दैट मीन्स हम क्या लिख सकते हैं, minus T upon R C is equal to L N E C minus Q divide by E C, ठीक है, ये हो जाएगा, क्लियर है, कहीं दिक्कत नहीं इतनी दूर आपको समझने में, ऐसा हम लिख सकते हैं यहां से, ठीक है ना, ये हो जाएगी वैल्यू। अब देखो एक एक छोटे छोटे पॉइंट्स को समझते चलना, ठीक है ना, कि डेरिवेशंस आपको क्या होगा कि ट्वेल्थ के एग्जाम्स में भी आपको हेल्प करेंगे, ठीक है। अब यहाँ देखो ये जो वैल्यू है, तो एल एन को अगर हम इस तरफ से, इसका बेस क्या होता है, ई बेस होता है, तो यहाँ हम क्या लेंगे, एंटी लॉग ले लेंगे, तो क्या हो जाएगा E to the power minus T upon R C is equal to क्या लिखूंगा यहाँ, E C minus Q divide by E C. तो दैट मीन्स यहां से हम Q is equal to क्या लिख सकते हैं, ई सी ब्रैकेट में one minus E to the power T upon R C. देखो ये हमको फंक्शन मिल गया। अब यहां ध्यान से देखोगे तो तुमको क्या मिल रहा है, Q is a function of time, ठीक है ना, Q क्या मिल रहा है आपको, is a function of time. देखो ये एक्सप्रेशन निकल गया ना, तो चार्जिंग में किसी भी टाइम टी के लिए जो चार्ज होगा, जब कैपेसिटर हम चार्ज कर रहे हैं तो उसका एक्सप्रेशन हम क्या लिखेंगे, इतना लिखेंगे। अब यहां मेरी बात को समझो, अब कंडीशन बना लेते हैं इसमें, कि ऐसे समझो कि जब हम बोलेंगे where Q is equal to EC, ध्यान से समझना, Q is equal to EC is the maximum, is the maximum charge, maximum charge on capacitor, capacitor and and और ये जो सेक्शन है ना बेटा, देखो क्यों बोल रहे हैं इस चीज को मैं बताता हूं, पहले मैं एक बार नोट डाउन कर लूं। देखो टाउ, इसको हम क्या बोलते हैं, tau R C is the time constant, is the time constant, ठीक है, ऑफ द सर्किट, सर्किट, ठीक है। अब यहां समझना मेरी लॉजिक को, ठीक है, कि ये जो मैंने लिखा है इसका मीनिंग क्या है। जैसे आप ऐसे एज्यूम कर लो, देखो at t is equal to zero, तो आप ध्यान से सुना, इसी एक्सप्रेशन में ध्यान से देखो, जब मैंने क्या किया, t की वैल्यू क्या ले ली, जीरो ले ली। देखो मैं पूरा एकदम अच्छे से एक एक करके पॉइंट्स बाय डेराइव कर रहा हूं। देखो t की वैल्यू हम क्या कंसीडर कर रहे हैं बेटा, जीरो। जब t की वैल्यू हम कंसीडर क्या कर रहे हैं, जीरो कंसीडर कर रहे हैं, तो यहाँ पे देखो क्या होगा, देखो एक्सप्रेशन क्या है मेरे पास, यहाँ पे q और q इज इक्वल टू क्या है, ई सी। तो ध्यान से देखो वन माइनस, अब देखो e टू द पावर है, इसको तुम ऐसे भी लिख सकते हो one upon e to the power t by R C, क्योंकि निगेटिव है पावर यहाँ से, तो ऐसा लिख सकते हैं। अब देखो अगर मैंने t की वैल्यू, ये जो हम कंसिडर कर रहे हैं कि t की वैल्यू अगर मैं जीरो ले लेता हूं तो यहाँ क्या हो जाएगा, देखो किसी भी सेक्शन पे अगर पावर जीरो, मतलब ये पावर जीरो हो जाएगा, ठीक है, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन, तो ये तुमको क्या दिखेगा E C one minus one, ठीक है, दैट मीन्स क्यू की वैल्यू क्या मिल जाएगी हमको zero. At t is equal to zero, तो यहाँ पे क्या मिल जा रहा है, क्यू की वैल्यू जीरो। और यही हमने स्टार्ट भी किया था, हमने बताया था कि इनिशियली वो क्या है, अनचार्ज है कैपेसिटर, तो t is equal to zero पे चार्ज क्या मिलना चाहिए था, जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे समझो कि अगर हम ऐसा कंसीडर कर रहे हैं तो यहाँ देखो, अब मैं ये लेके चल रहा हूं at t is equal to infinity, ठीक है, t is equal to infinity पे हम चेक करते हैं कि t is equal to infinity पे क्या होगा, ठीक है। देखो एक टर्म्स यहाँ पे मैं बताऊं कि t is equal to infinity का मतलब ये नहीं होता कि ये t is equal to infinity बहुत बड़ा टाइम है, ये एक्चुअल में बहुत छोटा टाइम होता है, ठीक है। जैसे चलो मैं थोड़ा सा एज फॉर एग्जाम्पल तुमको एक टर्म्स बताने की कोशिश करता हूं। जैसे हम ले लेते हैं एज फॉर एग्जाम्पल, जैसे मेरी बात को समझना, ठीक है, जैसे मैं तुमको कहूं कि वन मिलीमीटर, ठीक है, और वन मीटर, ठीक है, तो वन मीटर के रिस्पेक्ट में वन मिलीमीटर क्या होगा, बहुत छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे कि वन, इस, इस वैल्यू के रिस्पेक्ट में वन मीटर कैसा ट्रीट होगा, एज लाइक अ इन्फिनिटी, मतलब ये बहुत बड़ा है, ठीक है, ये कैसा हम बोलेंगे, बहुत बड़ा है। तो उसी तरह हम टाइम के केस में बेटा ऐसे कर सकते हैं कि अगर हम बोल रहे हैं कि one milli second, one milli second, ठीक है, हम क्या ले रहे हैं वन मिली सेकेंड, तो उसके रिस्पेक्ट में अगर हम बोले वन मिनट, वन मिनट, तो ये बहुत बड़ा हो जाता है, ठीक है। तो हम इसको हम क्या बोलते हैं, इसके रिस्पेक्ट में ये कैसा ट्रीट होगा, इन्फिनिटी की तरह ट्रीट हो जाता है, ठीक है ना। इसके रिस्पेक्ट में कैसा ट्रीट होता है, इन्फिनिटी की तरह ट्रीट हो जाता है। तो आप उस टाइम के लिए लॉजिकली समझना मेरी बात को कि ऐसा नहीं हो रहा कि मैं t is equal to infinity बोल रहा हूँ तो ये बहुत बड़ा टाइम है, ये बहुत छोटा टाइम है एज कंपेयर टू दिस, और हम इस तरह से इसको मैनेज कर सकते हैं, ठीक है ना। क्लियर है, इसको हटा देते हैं हम, ठीक है, ये वाले सेक्शंस को हटा देते हैं। क्लियर है। आप ऐसा नहीं है, आप यहाँ से आप आराम से अच्छे से नोट्स भी कवर कर सकते हो, कहीं बेटा प्रॉब्लम नहीं होगी आपको, ठीक है। तो हम कहाँ बात कर रहे हैं, at t is equal to infinity पे, ठीक है। तो t is equal to infinity पे क्या हो रहा है, चलो फिर से तो वैल्यूज चेक करना शुरू करें। तो देखो क्या है मेरे पास, q is equal to E C, देखो वन माइनस, मैं ऐसे ही लिख लूं, e to the power minus t upon R C. तो यहाँ देखो अब यहाँ पे हमको क्या लेके चलना है, t is equal to infinity लेके चलना है। तो देखो q is equal to E C one minus e to the power, ठीक है, चलो e to the power क्या है यहाँ, तो इसको मैं ऐसे लिख लूं, चलो इसको मैं one upon T upon R C ऐसे भी लिख सकते हैं। तो देखो अगर मैंने t इन्फिनिटी ली, देखो यहाँ से इन्फिनिटी, तो ये टोटल फंक्शन, देखना ध्यान से समझना मेरी बात को, देखो ये जो टोटल फंक्शन होगा, ये टोटल फंक्शन क्या हो जाएगा बताओ, ये total E by T by R C, ये तो क्या होगा, देखो इतना ले रहे हो ना तो e to the power infinity मतलब ये पूरा इन्फिनिटी हो जाएगा, ठीक है। चलो ऐसे समझो तुम, ये ज्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा, ये वाला सेक्शन हटा देता हूँ, देखो ये देखो ऐसे समझना थोड़ा सा आसान मैं करता हूँ। और इसको देखो यहाँ पे हम कंसिडर क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हमने क्या लिया है, देखो इसको मैं ऐसे लिखा हूं ना, one upon e to the power T upon R C, यही है ना। तो यहाँ वन नहीं, अब ये वाले सेक्शन पे ध्यान दो, देखो ये सेक्शन पे ध्यान देना, ये जो सेक्शन है इस पे, ये जो है e to the power T upon R C, तो बेटा यहाँ पे जब हम t की वैल्यू इन्फिनिटी कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है ना, तो ये टोटल टर्म्स कहाँ होगा, देखो ये जो टोटल टर्म्स है, ये टोटल टर्म्स, ठीक है, यहाँ समझो ये जो टोटल टर्म्स है ये कैसा चला जाएगा, ये इन्फिनिटी को चला जाएगा। तो अब यहाँ पे देखो तुमको ये लॉजिकली पता है कि वन बाई इन्फिनिटी क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, ठीक है। तो ये टोटल मतलब वन अपॉन दिस क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ क्यू की वैल्यू क्या मिलेगी हमको, ई सी, ठीक है, कि t is equal to infinity time पे q की वैल्यू क्या हो रही है मेरे पास, ई सी, कितना मिल रहा है, ई सी, ठीक है। और ये जो ई सी मिल रहा है इसी को बेसिकली हम लोग क्या कहते हैं, मैक्सिमम चार्ज। इतना ही क्या होगा, ये मैक्सिमम चार्ज हो जाएगा, ठीक है, ये क्या होगा, मैक्सिमम चार्ज हो जाएगा इसका मतलब। इस कंडीशंस में तो हम इस तरह से भी अगर मैं लिखूं, अगर देखो मेरी बात को समझना, ठीक है, कि मैं इसको अगर ऐसे लिख लूं, देखो कि Q is equal to E C, तो EC की जगह मैं Q लिख के इसको लिख देता हूं मैक्स, One minus e to the power minus t upon R C. तो इस फंक्शन को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। चार्जिंग के लिए ये फॉर्मूला भी वैलिड हो गया। अब आई आपको बात समझ में, ठीक है, क्लियर है। तो ये तो चार्ज की वैल्यू हो गई, क्लियर है ना। ये क्या हो गया, यहाँ से हमको चार्ज का वैल्यू कंसीडर कर लिया हमने, ठीक है। अब यहाँ पे मेरी बात को समझना, ठीक है, कि अब हम कंसीडर करते हैं कि अगर ये ऐसा हो गया तो अब यहाँ देखें कि करंट कितना फ्लो हुआ, ठीक है। तो अब हम बात किसकी करेंगे, करंट की। करंट चार्जिंग कंडीशन में करंट की वैल्यू क्या हुई थी, ठीक है। तो देखो करंट हम लोग क्या लिख रहे थे, I is equal to D Q by D T. अगर ये जो चार्ज मिला है हमको, इसको with the function of time अगर मैं डिफ्रेंशिएट कर दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा कि उस सेक्शन में as a function of time current की वैल्यू कितनी होगी, ठीक है। तो यहाँ देखो अगर हमें करंट की वैल्यू निकालनी है यहाँ से, तो करंट की वैल्यू हम कैसे कंसिडर करेंगे, ठीक है। तो हम सिंपल क्या करेंगे कि ये जो चार्ज की वैल्यूज आई थी इसको हम डिफ्रेंशिएट कर लेंगे। अब इसको अगर हम डिफ्रेंशिएट करते हैं, ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे, देखो मतलब मैं ऐसे लिखूं I is equal to, देखो ये फंक्शन है, है ना, तो इसको मैं डिफ्रेंशिएट कर रहा हूं, ठीक है। तो देखो क्यू मैक्स है यहाँ पे, ये क्या दिख रहा है आपको, क्यू मैक्स दिख रहा है, इनटू इतना दिख रहा है, ठीक है। तो देखो क्यू मैक्स मतलब ये एक्चुअल में क्या हो जाएगा, देखो आ, इसको पहले मैं चार्ज वाला ही कॉन्सेप्ट लिख लेता हूं, पहले चार्ज की तरह इसको पहले मैं ट्रीट कर लेता हूं, ठीक है। पहले मैं चार्ज की वैल्यू लिख लेता हूँ। चार्ज क्या है मेरे पास, Q is equal to E C minus E C E to the power minus T upon R C. यहां से तुमको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। अब इसको मैं डिफ्रेंशिएट कर रहा हूं, मतलब I is equal to क्या कर रहा हूं मैं, D Q by D T, ठीक है। तो देखो ये क्या है, ये कांस्टेंट टर्म है, ये जीरो हो जाएगा, माइनस ये कांस्टेंट है दैट इज ई सी, अब e to the power minus T by R C, तो यहां से क्या लिखेंगे, एक्सपोनेंशियल फंक्शन का डिफरेंशिएशन एक्सपोनेंशियल फंक्शन होता है, उसके बाद इस पावर को अगर हम डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या हो जाएगा, वन अपॉन आर सी, ठीक है। तो यहां से हमको करंट की वैल्यू देखो ध्यान से क्या मिल रहा है, ये माइनस है और ये माइनस है तो मिलके क्या हो गया प्लस, तो क्या लिखेंगे E C upon R C E to the power minus T upon R C, ठीक है। ये सी और ये सी क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो then I is equal to क्या आ जाएगा, E by R E to the power minus T upon R C. तो यहां से ये क्या मिल रहा है मेरे को, देखो ध्यान से, ये जो वैल्यू हमने निकाली ये एक्चुअल में क्या मिल रहा है मेरे पास, ये हो गई किसकी वैल्यू, करंट की वैल्यू, ठीक है। इस तरह से हम क्या निकाल रहे हैं, यहाँ से करंट की वैल्यू निकाल रहे हैं। आ रही है आपको बात समझ में, ठीक है, कहीं दिक्कत नहीं, देखो एकदम अच्छे से समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। देखो तो हमें यहाँ से क्या हो गया कि करंट की वैल्यू मिल गई। क्या मिली करंट की वैल्यू, चलो वापस से लिख लेते हैं। I is equal to E by R E to the power minus T upon R C. ये मेरे पास आ गया सिंपल करंट की वैल्यू, ठीक है। जब चार्जिंग कंडीशन में with respect to the time यही मुझे वैल्यू मिल रही है, ठीक है। अब यहाँ समझो, अगर मैं यहाँ पे ऐसे कंसीडर करूँ कि where, where I naught is equal to E upon R, ठीक है। ई बाई आर को मैं क्या बोल रहा हूँ, शॉर्ट फॉर्म में लिख लेते हैं, ठीक है ना। ई बाई आर को हम शॉर्ट फॉर्म में क्या आइडेंटिफाई कर रहे हैं, आई नॉट, ठीक है। तो मैं ये बोल रहा हूँ इज मैक्सिमम करंट, ये क्या है मेरे पास, मैक्सिमम करंट, ये क्या है, maximum current in the circuit, in the circuit, ये मैक्सिमम करंट है इन द सर्किट में। अब देखो ये कैसे होता है, जैसे हम, जैसे हमने चार्ज के लिए निकाला था वैसे ही यहाँ भी सोचते हैं। At t is equal to zero, चलो t is equal to zero पे आ जाओ, एक्सप्रेशंस कंसीडर कर लेते हैं। देखो t is equal to zero पे एक्सप्रेशन क्या है मेरे पास, I is equal to E upon R E to the power minus T upon R C. तो बेटा e to the power zero, अगर यहाँ पे है ना ये जीरो हो जाएगा तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो I की वैल्यू तुमको क्या मिल जाएगी, E बाई आर, ठीक है। और E बाई आर इसी को मैं क्या लिख रहा हूँ, आई नॉट, और यही क्या हो जाएगा मैक्सिमम, क्योंकि जब वो देखो जब सर्किट्स में बात करें यही क्या होगा मैक्सिमम करंट। देखो यहाँ पे मेरी बात को समझना, जब तुमने चार्ज करना शुरू किया था कैपेसिटर को t is equal to zero पे, तो उस पर कोई चार्ज नहीं था, मतलब पोटेंशियल जो बैटरी लगाई थी हमने ईएमएफ की, ई बैटरी जो थी जिसकी ईएमएफ वैल्यू क्या लिख था हमने ई, तो वो क्या था, वो सबसे ज्यादा मैक्सिमम हो गया, क्योंकि अभी तो वो फ्लो होना नहीं शुरू हुआ था t is equal to zero पे, तो वहाँ पर क्या होगा, चार्ज मेरा क्या मिल जाएगा, मैक्सिमम मिलेगा। आ रही है आपको बात समझ, चार्ज क्या मिलेगा हमको, मैक्सिमम मिलेगा। बट अगर हम बात करें कहाँ, at t is equal to infinity पे, तो देखो क्या हो जाएगा, ई बाई आर, जब t is equal to infinity का मतलब क्या हो रहा है, ये कैपेसिटर क्या है मेरा, फुल्ली चार्ज है, तो e to the power t upon R C ऐसा लिखेंगे ना, तो t is equal to infinity. अब मेरी बात को समझो कि ई बाई आर, चलो इसको ऐसे लिख लो, one upon e to the power t upon R C. तो वापिस ये जो फंक्शन है, देखो यहाँ पे समझो, ये जो फंक्शन है, ध्यान देना, ठीक है, ये जो फंक्शन है, ठीक है, यहाँ देखो ये जो फंक्शन है ये कहाँ की ओर टेंस करेगा, ये कहाँ जाएगा, ये तो इन्फिनिटी की ओर जाएगा, ये इन्फिनिटी की ओर टेंस करेगा, तो वन अपॉन इन्फिनिटी, वापस अगर हम यहाँ पे बोले वन अपॉन इन्फिनिटी तो क्या हो जाएगा, वन अपॉन इन्फिनिटी जीरो और E by R into zero, तो ये क्या हो गया जीरो, मतलब आई की वैल्यू क्या मिलेगी जीरो। मतलब जब कैपेसिटर फुल्ली चार्ज हो जाता है तो उसमें फ्लो होने वाला जो करंट होता है उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है।
और ये बात समझ में, तो यहाँ पे ये क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। अब देखो इतनी बातें हमें समझ में आ गई, ठीक है। अब हम यहाँ पे एक एक कंक्लूजन लिखना शुरू करते हैं कि इसका बेसिकली जो भी हमने चार्जिंग का कॉन्सेप्ट पढ़ा उसका मेन कंक्लूजन क्या है उसके बारे में हम लिखते हैं। देखो अब यहाँ मेरी बात को समझना, जो भी हमने पढ़ा है उसको पॉइंट्स में हम नोट कर लेते हैं एक बार, ठीक है। जैसे हमने स्टार्ट किया था, चलो मैं दूसरा पेन यूज करता हूँ, ठीक है। जैसे मैंने स्टार्ट किया तो मैंने क्या बोला आपको कि जैसे हम कंडीशन ऐसे ले रहे हैं, putting t is equal to 0 in equation second and third. Second and third का मतलब बेटा जो वैल्यूज है हमारा, जो हमने चार्ज के लिए निकाला था और किसके लिए निकाला था, हमने करंट के लिए निकाला था, दोनों में। तो हमको क्या दिखेगा देखो, तो we get, we get Q is equal to 0 and I is equal to I naught initially, initially clear है ना, ठीक है। तो the capacitor, the capacitor is uncharged, uncharged, ठीक है ना। जब हम t is equal to 0 की बात करेंगे तो वहां पर जो वैल्यूज है हमारा, ठीक है, मतलब सेकंड इक्वेशंस का मतलब आप ध्यान रखना कि सेकंड इक्वेशंस का मीन्स हम क्या बोल रहे हैं। चलो मैं यहाँ थोड़ा सा तुमको बता दूं, सेकंड इक्वेशन that means मैं बात कर रहा हूं किसका, Q is equal to E C one minus E to the power T upon R C, ठीक है। और थर्ड इक्वेशन की बात मैं करूं तो मैं ये लिख रहा हूं E by R E to the power minus T upon R C, ठीक है। इसके बारे में हम सेकेंड और थर्ड इक्वेशन इसको बोल रहे हैं, ठीक है। ये मेरे पास क्या है, सेकेंड इक्वेशंस, और इसी को हम क्या बोल रहे हैं, थर्ड इक्वेशन। तो ये ध्यान रखोगे, ठीक है ना। तो यहाँ वही चीज बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो यहाँ देखो मैंने क्या लिखा, putting t is equal to 0 in equation second and third we get q is equal to 0 और I is equal to I naught. तो यही तो इनिशियली था, जब कैपेसिटर क्या था, इस इनिशियली कंडीशन है ना, जब कैपेसिटर क्या है, अनचार्ज्ड है, एंड, एंड कैपेसिटर क्या बोल रहे हैं, uncharged, and the current, and the current is maximum. Current क्या है मेरे पास, मैक्सिमम है, and the current is maximum. It means, ऐसे लिख लेता हूं, it means when the capacitor, it means the when the capacitor is uncharged, uncharged It offers, it offers no resistance, it offers no resistance to the flow of current, to the flow of current, flow of current or capacitor behave like a simple connecting wire. कैसा बिहेव करेगा? सिंपल कनेक्टिंग वायर, या फिर इसी को हम लोग क्या लिखते हैं? शॉर्ट सर्किटेड, ठीक है, ये कैसा बिहेव करेगा? शॉर्ट सर्किटेड की तरह, ठीक है। मेरी बात को ध्यान से सुनना अब यहाँ पे, ठीक है, मैं एक एक पॉइंट्स के बारे में वापस से यहाँ पे बोल रहा हूँ। देखो याद है हमने क्या किया है कि t is equal to zero पे, देखो हमने यही निकाला था t is equal to zero पे ये जो इक्वेशंस हम कंसिडर कर रहे हैं, तो t is equal to zero पे, ठीक है, इस इक्वेशंस में, और t is equal to zero पे इस इक्वेशंस में, देखो हमें क्या मिल रहा है कि t is equal to zero पे जब हम सेकंड इक्वेशन, ये वाले इक्वेशन, चार्ज वाले इक्वेशन पे बात करेंगे तो चार्ज की वैल्यू क्या हो रही है? जीरो, और करंट की वैल्यू क्या मिल रही है हमको? आई नॉट। तो इनिशियली जब कैपेसिटर यहाँ पर क्या है? अनचार्ज है, क्योंकि चार्ज की वैल्यूज क्या आ रही है मेरे पास? Zero, t is equal to zero पे तो अनचार्ज है, और करंट के पास क्या हो रहा है? करंट की वैल्यू क्या हो जाती है? आई नॉट, और आई नॉट मतलब यही क्या हो रहा है? ई बाई आर, ये वाला फंडा आएगा ना, ये, ये जो कंडीशन है ई बाई आर हो जाएगा जब तुम टी की वैल्यू जीरो रखोगे तो, ठीक है। तो करंट यहाँ पे क्या बोल रहे थे हम? मैक्सिमम, तो इसका मतलब क्या होता है? कैपेसिटर क्या है? अनचार्ज है, ऑब्वियसली कैपेसिटर अनचार्ज है, ठीक है। कैपेसिटर क्या है? Is uncharged, it offer no resistance to the flow of current, ठीक है, मतलब कोई रेसिस्टेंस नहीं है कि फ्लो ऑफ द करंट में। और कैपेसिटर कैसा है कि कैपेसिटर चार्ज नहीं है, तो जब चार्ज नहीं है तो बिहेव कैसा करने लगता है? एक सिंपल कनेक्टिंग वायर की तरह, या फिर हम वहाँ पे क्या बोलते हैं, वो कैसा बिहेव करता है? एक शॉर्ट सर्किट की तरह वो बिहेव करना शुरू कर देता है, ठीक है। अब यहाँ मेरी बात को समझो, अब हम नेक्स्ट पॉइंट इस पे एक और कंसिडर कर लेते हैं। देखो अब यहाँ मैं ऐसे सपोज के चलूं कि putting t is equal to infinity, ठीक है, in equation second and third, ठीक है, we get, we get Q is equal to क्या मिल रहा है हमको? Capital Q, and I is equal to क्या मिल रहा था हमारे पास? जीरो, ठीक है ना, हम कंसिडर क्या कर रहे थे, I की वैल्यू क्या मिल रही थी? Zero. Now, now the capacitor, now the capacitor is fully charged. अब यहाँ पे कैपेसिटर क्या हो गया, फुल्ली चार्ज हो गया, and no current, no current flow, no current flow through the circuit, कोई करंट फ्लो नहीं करेगा through the circuit. The capacitor, the capacitor here offer infinite resistance. कैसा ये कैपेसिटर होगा, ये कैसा होगा, इनफाइनाइट रेसिस्टेंट की तरह, या फिर हम लिखेंगे क्या, behave like a, behave like a, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, थोड़ा सेंटेंस परफेक्ट करूँ मैं, क्या हो जाएगा, behave like a, behave like a open circuit. कैसा बिहेव करेगा ये, ओपन सर्किट की तरह। This is known, this is known as steady, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्टेडी स्टेट, ठीक है। स्टेडी स्टेट का मतलब no current flow through the branch, through the branch containing, containing capacitor, ठीक है। तो ये पॉइंट्स जो है आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मैंने बराबर इसलिए लिखा है, थोड़ा राइटिंग्स को मैनेज कर लेना है यहाँ पे, ठीक है ना, क्लियर है। देखो यहाँ पे मेरी बात को थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करना, ठीक है ना, कि क्या हो रहा है। देखो यहाँ पर हम टाइम क्या ले रहे हैं, t is equal to infinity पे, वही है, ये चार्ज के लिए इक्वेशन था और ये किसके लिए था, करंट के लिए। तो वहाँ पर चार्ज क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाता है और करंट क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। आ रही है बात समझ में? तो नाउ कैपेसिटर फुल्ली चार्ज हो गया, कोई करंट फ्लो नहीं करेगा क्योंकि कैपेसिटर पे आप जगह ही नहीं है, तो उस रास्ते से कोई करंट वो फ्लो होने नहीं देगा। अब वो क-, क्योंकि वो फुल्ली चार्ज हो चुका है, अब जब स्पेस ही नहीं है कैपेसिटर के पास तो उधर से उस डायरेक्शन से वो करंट फ्लो होने नहीं देगा। तो capacitor here offer infinite resistance की तरह बिहेव करता है, जिसको हम लोग ये याद रखोगे, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओपन सर्किट। और कैसा भी होता है ये, इनफाइनाइट रेसिस्टेंस, ठीक है। तो इसी को हम लोग यहाँ पर क्या कहते हैं, स्टीडी स्टेट, मतलब T is equal to infinity की बात करेंगे तो वो क्या हो जाएगा मेरे पास, स्टेडी स्टेट, ठीक है। और मतलब no current flow through the branch containing capacitor, मतलब कैपेसिटर का जो ब्रांच है, ठीक है। मेरी बात को थोड़ा और इस पे हम एक्सप्लेन कर देते हैं। देखो कि जैसे हमने जो सर्किट कंसिडर की थी, चलो यहाँ पे कोई डार्क पेन यूज करते हैं, ठीक है। देखो यहाँ जो मैंने सर्किट यूज की थी इस जगह, देखो इसी तरह से था, एकदम ध्यान से समझो, ऐसा ही था। ये स्विच लिया था मैंने, ठीक है, ये ई बैटरी है और यहाँ पे क्या लिया हमने, रेसिस्टेंस, ठीक है, और यहाँ पे कैपेसिटर, ठीक है। अब ध्यान से समझना ऐसा, तो T is equal to infinity पे जब हम चार्जिंग की बात कर रहे हैं, मतलब ये क्लोज है तो यहाँ से इस तरह से जा रहा है, ठीक है। अब ये C का कहानी ये हो गया कि T is equal to infinity पे कैपेसिटर क्या हो गया मेरा, फुल्ली चार्ज्ड हो गया, ठीक है ना। जब ये फुल्ली चार्ज हो गया तो यहाँ से जो करंट अब फ्लो हो रहा है, क्योंकि ये तो चार्ज है, मतलब इसके पास तुम बात करो, देखो मेरी बात को एक एक करके स्टेट वाइज समझना कि अब ये क्या हो गया, ये फुल हो चुका है, इसके पास क्या है कि अब कोई स्पेस नहीं बचा है। जब इसके पास कोई स्पेस नहीं बचा है तो ये इस तरफ से जाएगा नहीं, क्योंकि अब ये लीक होने की कंडीशन में आ जाएगा, जो भी चार्ज होगा, मतलब इधर से करंट को फ्लो नहीं करने देगा, तो उस कंडीशंस में ही हम क्या बोलेंगे, आई क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। आई जब जीरो हो जाएगा तो करंट ये फ्लो नहीं करने का, मतलब ये बिहेव कैसा करने का, इनफाइनाइट रेसिस्टेंस की तरह या ओपन सर्किट की तरह। जब यहाँ से करंट आएगा ही नहीं इधर, मतलब ये कैसा हो गया, ये ब्रेक कर दो यहाँ से, मतलब ये क्या है, ओपन सर्किट की तरह ट्रीट हो रहा है। तो यही चीज है, ठीक है ना। ये S2 था और ये S1 था। तो इसका मीनिंग आपको समझ में आया कि लॉजिकली ये क्या था, ठीक है। तो आज हम लेक्चर्स यहीं पे फिनिश करते हैं, नेक्स्ट लेक्चर्स में हम आगे इसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। और इसके न्यूमेरिकल्स के बारे में डिस्कस करेंगे कि जब चार्ज होता है तो इसका न्यूमेरिकल।